जब हम छोटे थे तो हिंदी फ़िल्में और धारावाहिक देखा करते थे। इन फ़िल्मों और धारावाहिकों में अक्सर हमें एक विदेशी चेहरा नज़र आ जाता था, जिनकी हिंदी बहुत गजब की थी। इन जनाब को कई लोग अंग्रेज़ कहकर बुलाते थे। तो आइए हम आपको बताते हैं कि इन अंग्रेज़ का नाम क्या था। नमस्कार, आदाब, मैं महावीर और आप देख रहे हैं Bollywood Calendar का ये सेगमेंट जिसका नाम है जीवन यात्रा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें ताकि हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके और चैनल को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। तो उनका नाम था टॉम ऑल्टर। जी हाँ, टॉम फ़िल्म और रंगमंच के अभिनेता थे। साथ ही उन्होंने 300 से ज़्यादा फ़िल्म और धारावाहिकों में काम किया। तो आइए जानते हैं उनसे जुड़ी हुई और कुछ खास बातें। पाँच पुश्तों से हिंदुस्तान में है टॉम का परिवार। टॉम का जन्म 22 जून 1950 को एक अमेरिकी क्रिश्चियन परिवार में हुआ था। टॉम ऑल्टर के दादा दादी 1916 में अमेरिका के ओहायो स्टेट से भारत आए थे, जिसके बाद वह भारत में ही रहने लगे। आज़ादी के बाद जब देश का बंटवारा हुआ तो उसी दौरान टॉम ऑल्टर के परिवार में भी बंटवारा हो गया था, जिसके चलते टॉम के दादा दादी पाकिस्तान में और उनके माता पिता हिंदुस्तान में रहने लगे। टॉम के पिता सपरिवार पहले इलाहाबाद, फिर सहारनपुर, फिर जबलपुर और अंत में देहरादून और मसूरी के बीच राजपुर नाम की एक जगह में रहने लगे, जहाँ टॉम की स्कूली शिक्षा मसूरी के वुड्स स्टॉक स्कूल में हुई थी। टॉम ऑल्टर ने अपने पूरे फिल्मी करियर में 300 से अधिक फ़िल्मों में काम किया, जिसमें विभिन्न भाषाओं की फ़िल्में शामिल हैं, आसामी, बंगाली, गुजराती, तेलुगु और साथ ही इनकी बहुत अच्छी पकड़ थी हिंदी, उर्दू और अंग्रेज़ी पर। वहीं टॉम ने भारतीय सिनेमा के महान फिल्मकार सत्यजीत रे के साथ भी काम किया। साल था 1977 और फ़िल्म का नाम था शतरंज के खिलाड़ी। यह फ़िल्म मुंशी प्रेमचंद की लघु कथा पर आधारित थी। टॉम फ़िल्मों में अपने अभिनय के ज़रिए तो कमाल दिखा ही रहे थे, साथ ही वह छोटे पर्दे पर भी कई धारावाहिकों में नज़र आते थे। उन्नीस सौ तिरानवे में आए सीरियल जुबान संभाल के में टॉम ने एक ब्रिटिशर का रोल किया था, जो इंडिया में रहकर एक जगह हिंदी सीखने जाता था। ये सीरियल लोगों में काफी लोकप्रिय हुआ था। क्या आपको मालूम है, टॉम ऑल्टर राजेश खन्ना से बहुत प्रभावित थे, उनके दीवाने थे। किस्सा यह है कि टॉम ऑल्टर दिखने में तो अंग्रेज लगते थे, लेकिन उन्हें हिंदी फ़िल्मों का बहुत शौक था। एक बार वो अपने दोस्त के साथ अभिनेता राजेश खन्ना और अभिनेत्री शर्मिला टैगोर की फ़िल्म आराधना देखने गए।
उस फिल्म में राजेश खन्ना के अभिनय को देखने के बाद वो इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने पुणे के एफटीआई में जाकर के दाखिला ले लिया। वह इससे पहले हरियाणा के एक स्कूल में बतौर अध्यापक पढ़ा चुके थे। टॉम ऑल्टर एक बेहतरीन थिएटर कलाकार थे। वह नसीरुद्दीन शाह और बेंजामिन गिलानी के साथ नाटक किया करते थे। इस ग्रुप का जन्म पृथ्वी थिएटर में हुआ था। इसके बाद से लगातार पृथ्वी थिएटर में काम करने लगे थे। वहीं बहुत कम लोगों को ये बात पता है कि 1980 से 1990 के दौरान टॉम एक स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट भी रहे हैं। इतना ही नहीं, उनके नाम एक और उपलब्धि है। वह टीवी पर सचिन तेंदुलकर का इंटरव्यू लेने वाले सबसे पहले व्यक्ति थे। इसके अलावा टॉम ऑल्टर ने तीन किताबें भी लिखी हैं। 2008 में उन्हें कला और सिनेमा के क्षेत्र के योगदान के लिए पद्मश्री अवार्ड भी दिया गया था। टॉम ऑल्टर ने कैरोल एवंस से विवाह किया था। साथ ही 29 सितंबर साल 2017 को सड़सठ वर्ष की आयु में टॉम ऑल्टर ने दुनिया को अलविदा कह दिया। वह लंबे समय से स्किन कैंसर से जूझ रहे थे। बॉलीवुड टॉम ऑल्टर के इस अभिनय योगदान को कभी नहीं भुला सकता। ये थी आज की वीडियो। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक आप देखते रहिए Bollywood calendar dot com.